हेलो गाइज, इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से आप अपने YouTube channel को डिलीट कर सकते हैं सिर्फ दो मिनट के अंदर, और वो भी बहुत आसान से तरीके से बताऊंगा ताकि हर कोई इसको डिलीट कर सके बिल्कुल आसान से तरीके से। लेकिन उससे पहले आपको एक बात बहुत जरूरी समझनी होगी कि YouTube channel हम डिलीट तो कर सकते हैं, उसको चला क्यों नहीं सकते, मतलब हम क्यों डिलीट करते हैं, तो उसके पीछे बहुत सारे रीजन होते हैं। अगर आपने भी अपने मोबाइल के अंदर बहुत सारे यूट्यूब चैनल बना रखे हैं तो उससे क्या क्या प्रॉब्लम आती है यूट्यूब चैनल से, कि व्यूज क्यों नहीं आते हैं, चैनल आपका डेड हो जाता है, फ्रीज हो जाता है, क्या वाकई में इस चीज से कोई इफेक्ट पड़ता है नहीं पड़ता, वो भी मैं आपको बताऊंगा। लेकिन आपको सबसे पहले आपको क्या काम करना है, यूट्यूब चैनल, चैनल किस तरीके से डिलीट कर, करते हैं पहले आपको वो सीखना है। तो आपको क्या काम करना है, आपको यूट्यूब एप्लीकेशन पे टैप करना है। जैसे ही आप इस पे टैप करोगे उसके बाद आपको नीचे कॉर्नर पे यहाँ पे देखोगे, यहाँ पे आपको टैप करना है। जैसे ही आप यहाँ पे टैप करोगे तो आपको एक चीज समझ लेनी है बहुत ध्यान से, कहीं ऐसा ना हो कि जिस यूट्यूब चैनल को आप डिलीट करना चाहते हो वो तो आपने किया नहीं, मगर आपके और भी यूट्यूब चैनल है जो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है आपके लिए, गलती से आप वो कर बैठो, तो ऐसा ना हो। तो दो बहुत ध्यान से समझना है, वीडियो को कंप्लीट देखना है, ठीक है, कहीं भी वीडियो को मिस नहीं करना है। तो मैं आपको बहुत ध्यान से समझाऊंगा। यहाँ पे लिखा हुआ है सचिन कुमार एमबीसी, ये मेरा एक यूट्यूब चैनल है, ठीक है। तो आपको ये चीज समझनी है कि ये जो YouTube channel होता है ये एक जीमेल आईडी से बना जाता है, तो इसके नीचे एक जीमेल आईडी बनी होगी। यहाँ पे लिखा हुआ है सचिन कुमार सर सिक्स सेवन एट, यानी इस जीमेल आईडी से मैंने ये चैनल बनाया है। तो अगर आप इसको आगे को डिलीट करना चाहोगे तो जीमेल आईडी का आपको ध्यान होना चाहिए कि किस जीमेल आईडी से मैंने अपना यूट्यूब चैनल कनेक्ट कर रखा है, क्योंकि कई बार ऐसा हो जाता है कि हमारे पास एक और जीमेल आईडी है और एक और यूट्यूब चैनल है, तो गलती से आप दूसरा ना कर बैठो, इसलिए मैं आपको बिल्कुल आसान से तरीके से बताऊंगा, ठीक है। उसके बाद आपको क्या काम करना है, जैसे ही यहाँ पे स्विच अकाउंट पे आपको टैप करोगे तो यहाँ पर आपको बहुत सारे चैनल्स और आईडी वगैरह मिल जाएगी। हो सकता है आपके मोबाइल में ना हो इतने, क्योंकि आपने ना बना रखे हो, लेकिन अगर आपके मोबाइल के अंदर बहुत सारे चैनल या आईडी बनी हुई है जीमेल आईडी, तो वो सभी आपको यहाँ पर शो करेगी और सभी चैनलों के नाम और उनके नीचे उनकी जीमेल आईडी जरूर आपको दिखाई देगी, ठीक है। जैसे कि मान लीजिए हमने बना रखा है सचिन कुमार एमबीसी, तो इसके नीचे लिखा हुआ है इसकी जीमेल आईडी लिखी हुई है, ठीक है। इतना तो आपको यहाँ पर जान लेना है। उसके बाद आपको क्या काम करना है, बस यहाँ से बैक आ जाना है। आपने समझ लिया कि मेरा मुझे कौन सा यूट्यूब चैनल डिलीट करना है और उसकी जीमेल आईडी भी क्या है, ठीक है। उसके बाद आपको क्या काम करना है, आपके मोबाइल के अंदर एक एप्लीकेशन होगा जीमेल के नाम से, जो कि आप सामने स्क्रीन पर देख रहे हो, ठीक है। आपको इस पर टैप करना है। तो जैसे ही आप इस पर टैप करोगे, टैप करने के बाद आपको क्या काम करना है, जिस जीमेल आईडी को आपने अभी देखा है उस जीमेल आईडी को यहाँ से सिलेक्ट कर लेना है, ठीक है। तो आप इस पर कॉर्नर में टैप करोगे, टैप करने के बाद ये बहुत सारी जीमेल आईडी यहाँ पर आ जाएगी। तो मैंने ऑलरेडी ये जीमेल आईडी यहाँ पर सिलेक्ट कर रखी है, आपने नहीं करी तो कोई सी पे भी अगर आप टैप करोगे तो वो सिलेक्ट हो जाएगी, कोई बड़ा मसला नहीं है, ठीक है।
तो यहाँ पे लिखा हुआ सचिन कुमार, यही जीमेल आईडी है। उसके बाद आपको क्या काम करना है, नीचे लिखा हुआ है गूगल अकाउंट, आपको उस पर टैप करना है। जैसे ही आप उस पर टैप करोगे तो कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा, ठीक है। बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप आपको समझा रहा हूँ, बिल्कुल आसान से तरीके से बता रहा हूँ। आपको समझाने में टाइम लग रहा है, लेकिन जब आप करोगे तो मुश्किल से एक मिनट भी नहीं लगेगी, पचास सेकंड से पहले ही आप इस चैनल को डिलीट कर सकते हो जो आपका चैनल होगा। लेकिन आपको समझाने के लिए मुझे थोड़ा सा आराम से समझाना पड़ रहा है, तो वीडियो को कहीं भी मिस नहीं करना, ध्यान से देखना है, ठीक है। बट आगे भी मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट चीज बताऊंगा जो कि हर को नहीं बताता है, ठीक है। उसके बाद आपको क्या काम करना है, यहाँ पे लिखा हुआ है डाटा एंड प्राइवेसी, आपको इस पे टैप करना है। इस पे टैप करने के बाद आपको नीचे स्क्रॉल करना है, नी-, नीचे चलते जाना है। यहाँ पे स्क्रॉल करेंगे, करते रहेंगे नीचे स्क्रॉल। आपको जैसे ही आप यहाँ पे नीचे स्क्रॉल करेंगे तो आपको एक ऑप्शन यहाँ पर देखने के लिए मिलेगा जहां पे लिखा हुआ है एप्स एंड सर्विस। तो यानी कि, अ, जो ऐप है या सर्विस हमने ले रखी है, यानी यूट्यूब भी एक, अ, गूगल का ही प्रोडक्ट है, तो जो हमने सर्विस वगैरह ले रखी है वो सब यहाँ पे शो करेगी कि आप किस चीज़ को डिलीट करना चाहते हैं। तो ये आप जो साइड में जो, अ, एरो का निशान है ना, आपको इस पे टैप कर लेना है, ठीक है। आपने इसमें टैप कर लिया है। टैप करने के बाद यहाँ पे लिखा हुआ है, अ, डाउनलोड your data और नीचे लिखा हुआ है डिलीट ए सर्विस। तो हमें सर्विस डिलीट करनी है, यानी यूट्यूब एक सर्विस है, हमें इसे डिलीट करनी है, तो आपको इस पर टैप करना है। इस पर टैप करने के बाद थोड़ा बहुत प्रोसेसिंग होता है, फिर कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपको देखने के लिए मिलेगा, ठीक है। यहाँ पे लिखा हुआ है, अ, चार पांच आपको ऑप्शन मिल जाएंगे, लेकिन हमें किस पर टैप करना है, अ, डिलीट ए गूगल सर्विस। ये भी गूगल की एक सर्विस है, मैंने अभी आपको बताया था। फिर से आपको इस पर टैप करना है। तो जैसे ही आप इस पर टैप करोगे फिर थोड़ा बहुत प्रोसेसिंग होएगा और कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा। यहाँ से आपको इसे कंटिन्यू कर देना है, ठीक है। कंटिन्यू कर दोगे फिर से ऐसी थोड़ा बहुत ही प्रोसेसिंग होता। अगर आपके मोबाइल में कोई लॉक वगैरह लगा हुआ है तो वो लॉक आ जाएगा, आप उसको पैटर्न वगैरह को यहाँ से डन कर देना। डन करने के बाद आप देखोगे फिर कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। अब मैं आपको एक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ यहीं पे बताता हूँ। अ, यहाँ पे लिखा हुआ है जीमेल और यूट्यूब, आप किसको डिलीट करना चाहते हो। यहाँ से हमें तो यूट्यूब चैनल अपना डिलीट करना है, मगर आपको एक इंपॉर्टेंट चीज़ बता देता हूँ। कई बार ऐसा होता है कि जिस YouTube channel को हमें डिलीट करना है तो वो थोड़ा सा ध्यान में नहीं आता यहाँ आने के बाद कि वो कौन सा YouTube channel था। तो मैं आपको एक तरीका बता देता हूँ। जिस YouTube channel को आप डिलीट करना चाहते हो ना, आपने उस पर जितने भी वीडियो अपलोड कर रखी है, दस, बीस, तीस, पचास, दो सौ, पाँच सौ या फिर एक भी वीडियो नहीं कर रखी है, तो वो सभी वीडियो यहाँ पर शो हो जाती है। आप देखोगे ये YouTube channel है और इसके नीचे लिखा हुआ है वन वीडियो अपलोडेड, यानी इस चैनल पर मैंने सिर्फ एक वीडियो अपलोड कर रखी है और इसको मुझे डिलीट करना है। तो आपको क्या काम करना है, अ, इसके सामने ये डिलीट का ऑप्शन आपको मिल जाएगा, कुछ इस तरीके का जो निशान आता है, आपको उस पर टैप करना है, ठीक है। तो मैं इस पर टैप कर देता हूँ। टैप करने के बाद ये थोड़ा बहुत प्रोसेसिंग होगा, फिर आपके सामने कुछ इस तरह लिखा हुआ आएगा।
ठीक है, तो यहाँ पे लिखा हुआ I want to hide my channel और नीचे लिखा हुआ I want to permanently delete my content. ठीक है, ये जो हमारा YouTube channel है हम इसको permanently डिलीट करना चाहते हैं, तो हमें क्या काम करना है, नीचे वाले पे टैप करना है। ठीक है, जैसे आप नीचे वाले पे टैप करोगे तो कुछ इस तरीके के होल आपके सामने ये आ जाएंगे। आपको उन्हें दोनों को टिक कर लेना है। टिक करने के बाद आपको क्या काम करना है, यहाँ पे लिखा हुआ है डिलीट माई कंटेंट, आपको इस पे टैप करना है। तो इस पे टैप करने के बाद कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपके सामने आएगा और यहीं आने के बाद काफ़ी लोग इसको छोड़कर चले जाते हैं कि भाई ये पता नहीं आगे क्या होगा, कैसे होगा, इसको छोड़ के चले जाते हैं। और ये इतना ज़्यादा ईजी है, मतलब बहुत ही ज़्यादा ईजी है। यहाँ पे लिखा हुआ है type in your email address, यानी जो ईमेल एड्रेस अभी आपने पीछे देखा था, यानी जिससे आपने यूट्यूब चैनल बना रखा है, वो यहाँ पे टाइप करना पड़ता है। अब आपका अगर याद भी नहीं है ना तो आपका आसान सा तरीका बताऊंगा। ऊपर लिखा हुआ है यही जीमेल आईडी जो है आपके ऊपर लिखी हुई है, सचिन कुमार, मतलब जो भी जीमेल आईडी आपकी होगी ना वो बिल्कुल ऊपर लिखी होती है, इसी को बस हमें नीचे लिखना होता है। तो हम यहाँ पे इसको ऐड कर देंगे, यहाँ पे लिख देते हैं। तो ये जीमेल आईडी मैंने यहाँ पे लिख दी है। लिखने के बाद आपको लिखना, यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेगा डिलीट माई कंटेंट, आपको इस पे टैप कर देना है। ठीक है, जैसे ही आप इस पे टैप करोगे, टैप करने के बाद कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपको देखने के लिए मिलेगा, जहाँ पे लिखा हुआ है ये रहा your content is being deleted. अब मैं आपको एक चीज़ और बता देता हूँ, जब आप इसको डिलीट करोगे ना अपने यूट्यूब चैनल को, तो कई बार ऐसा होता है कि डिलीट, डिलीट करने के बाद एक दो घंटा भी लग जाता है प्रोसेसिंग होने में, मतलब एक दो घंटे बाद डिलीट होता है। कई बार ऐसा भी होता है कि चौबीस घंटे या अड़तालीस घंटों के अंदर भी डिलीट होता है। तो आप निश्चित रहिए, अगर आपने डिलीट यहाँ तक कर दिया तो वो हंड्रेड वन परसेंट डिलीट हो जाएगा। वैसे तो हैंड टू हैंड ही डिलीट हो जाता है, लेकिन कई बार ऐसी प्रॉब्लम्स मैंने जो व्यूवर्स है उनकी कमेंट वगैरह आई है कि हमने चैनल अपना डिलीट किया है तो वो अभी भी शो कर रहा है। तो ऐसा हो जाता है एक दो घंटा या फिर चौबीस घंटे अड़तालीस से ज़्यादा टाइम नहीं लगता, उसके बाद वो डिलीट हो जाता है। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अभी मैंने, अगर आपने यूट्यूब चैनल अपना डिलीट कर दिया है तो डिलीट करने के बाद एक नए चैनल बनाने के लिए जरूरत पड़ती है कि किस तरीके से आप एक अच्छा प्रोफेशनल यूट्यूब चैनल बना सकते हैं जो बहुत जल्दी से ग्रो करे। तो उस, उस टॉपिक पर मैंने ऑलरेडी वीडियो बना रखी है, इसी वीडियो को आप जाकर के मेरे चैनल पर वॉच कर सकते हैं। और यार चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया ना तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं और वीडियो को यार एक प्यारा सा लाइक तो जरूर से कर देना। आप लोगों के लिए इतनी मेहनत की है, वीडियो बनाई है आपको कुछ सिखाने के लिए, तो यार एक लाइक तो बिल्कुल बनता है। वीडियो को लाइक कर दी। अगर आपका कोई क्वेश्चन है, आप कुछ पूछना चाहते हैं मुझसे, कुछ आपके अगर समझ में नहीं आया ना तो नीचे यार कमेंट बॉक्स दे रखा है, आप मुझे कमेंट करो, मैं आपका जवाब जरूर दूंगा। तो मिलते हैं फिर किसी और नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching and bye.